सुना है लकीरों का लिखा बदल सकता है इंसान जिस रूप में चाहे ढ़ल सकता है कठपुतलियां भी चलती हैं उंगलियों के सहारे इंसान भी अपने इरादों पर पल सकता है उपर वाले ने केवल इंसान को ही इतनी ताकत दी है कि हजारों ठोकरों के बाद भी वह संभल सकता है उस इंसान को कोई नहीं बदल सकता जिसे अपने अंदर कोई गलती नजर ही नहीं आती एक सत्य यह भी है कि प्रेम आपको कभी कमजोर नहीं करता और जो कमजोर करे वह प्रेम होता ही नहीं दो लोगों का डर हमेशा रखना एक इस्वर का और दूसरा उस इंसान का जिन्हें इस्वर का कोई डर ही नहीं होता जिन्दगी का सबसे बुरा लमहा वह होता है जब कोई आपको इतना दुख दे कि आखे भर आए और फिर वही पूछे कि क्या हुआ और आप मुस्कुराते हुए कहें कुछ भी तो नहीं अगर कोई आपको छोड़ कर चला जाए तो दुखी मत होना क्योंकि गलत लोगों को जाना पड़ता है जिससे की सही लोग आ सकें दुखी मत होना अगर कोई आपको बुरा कहे तो ऐसा कोई इंसान ही नहीं है जिसे सब अच्छा कहें अगर मन में बैर है तो मंदिर, मस्जिद और गुरु द्वारा जाना सिर्फ एक सेर है वक्त से पहले मिली चीजें अपना कीमत खो देती है और वक्त के बाद मिली चीजें अपना महत खो देती है अगर आपके पास जो कुछ भी है, उनसे आप संतुष्ट हैं और खुस हैं तो आप बहुत अमीर हैं जुबान का वजन बहुत हलका होता है पर इनसे निकले हुए अलफाज बहुत वजन रखते हैं कोशिसे उस वक्त बेकार हो जाती हैं जब ख्वाइसों की किस्मत के आगे हार हो जाती हैं तलास जिंदगी की थी दूर निकल पड़े जिंदगी तो मिली नहीं तजुर्बे पहुत मिलें कलम तभी साफ और अच्छा लिख पाती है जब वह थोड़ा जुक कर चलती है हमारे जुकने से अगर कुछ अच्छा हो सकता है तो जुक जाने में कोई बुराई नहीं है जो इनसान तुमसे गुस्सा भी करे फिर भी रिस्ता ना तोड़े वह इनसान बुरे वक्त में तुम्हारा सबसे अच्छा दोस्त साबित होगा वक्त तजूर्बा देता है लेकिन मासुन्यत छीन लेता है पलट कर जवाब देना बेसक गलत बाद है लेकिन हमेशा सुनते रहने से लोग बोलने की हदें पार कर जाते हैं